ये है आपका ankle का AP view basic projection से। इसके लिए क्या करना है, पेशेंट का जो फुट है, जो ankle JOINT है या फुट है, आपको cassette के ऊपर रखना है। Then आपको उसके पैर को थोड़ा सा आगे की तरफ प्रेस करना है और जो पेशेंट का जो सैजिटल प्लेन होगा इस कंडीशन में परपेंडिकुलर होगा और जो कोरोनल प्लेन होगा पेशेंट का, वो कोरोनल प्लेन कैसा होना चाहिए, एकदम पैरेलल होना चाहिए cassette से। Then आपको क्या है, centring करनी है। तो centring आप एकदम JOINT के बीचों बीच कर सकते हैं या जो लेटरल मेलोलस, वो मीडियल मेलोलस और लेटरल मेलोलस के बीच से जो लाइन आती है वहाँ आप क्या करेंगे, centring करेंगे। centring करने के बाद में आपको क्या करना है, एक्सपोजर Satting करनी है। एक्सपोजर Satting के लिए आप एक्सपोजर लगाएंगे 50 KB and 6 MS। Then आपको क्या करना है, एक्सपोज करना है। ओके।